हेलो दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो के अंत तक मैं आपको दुनिया में मौजूद आठ ऐसे लोगों के बारे में बताने वाला हूं जिनकी शारीरिक बनावट बड़ी ही अजीबोगरीब है और आज तक आपने ऐसे किसी के धरती पर होने की कल्पना भी नहीं की होगी, इसलिए इस वीडियो को अंत तक जरूर से देखें। Number one, face at the back of head. दोस्तों कुछ आर्टिकल्स का कहना है कि उन्नीसवीं शताब्दी में इंग्लैंड में पैदा हुए एडवर्ड मॉड्रिक एक ऐसे इंसान थे जो अमीर और शाही खानदान के वारिस थे। उनके पास सारी शानो शौकत, आराम, नाम और मान सम्मान था, लेकिन इन सब के बावजूद एडवर्ड की ज़िंदगी का एक बहुत भयानक और डरावना पन्ना था जिससे बाहरी दुनिया अनजान थी। दरअसल दोस्तों एडवर्ड के सिर के पीछे भी एक चेहरा था जो एक तरह से शापित और नफरत से भरा हुआ था। वो एडवर्ड को रातों में सोने नहीं देता था। वो उनके कानों में ऐसी बातें फुसफुसाता था जो नरक में कही जाती हैं। दोस्तों एडवर्ड ने डॉक्टरों से काफ़ी मिन्नतें की कि वो उनका ये दूसरा चेहरा सर्जरी के जरिए उनके शरीर से अलग कर दें, लेकिन कोई भी डॉक्टर ये करने की हिम्मत नहीं कर पाया। दोस्तों ये दूसरा चेहरा ना कुछ खाता था और ना पीता था, वो बस हंसता या रोता था। वो चेहरा खासकर कि तब हंसता था जब एडवर्ड उदास और दुखी रहता था। दोस्तों एक समय ऐसा आया कि दूसरे चेहरे से परेशान होकर एडवर्ड ने तेईस साल की ही उम्र में आत्महत्या कर ली। मरते मरते उसने एक चिट्ठी लिखी जिसमें उसने कहा था कि उसके मरने के बाद उसका दूसरा चेहरा उसके शरीर से अलग कर दिया जाए, वरना वो कब्र में भी एडवर्ड को चैन से नहीं रहने देगा। दोस्तों ऐसे कई सारे डॉक्यूमेंट्स हैं जो इस आर्टिकल को सही साबित करते हैं और वैसे भी इतिहास में ऐसे दसों और केसेस देखने को मिले थे जिसमें लोग दो सिरों के साथ पाए गए हैं। Number two, three legged Francisco. दोस्तों इस बच्चे की ज़िंदगी में कोई डरावनी घटना नहीं घटी थी, बजाय इसके कि ये बच्चा पैरासाइटिक ट्विन जैसी एक कंडीशन से गुजर रहा था जिसकी वजह से ये एक तीसरे पैर के साथ पैदा हुआ था। जी हाँ दोस्तों, फ्रांसिस्को लेंटिनी ये वो लड़का था जिसके तीन पैर थे और तीसरा पैर घुटने से मुड़ा हुआ था। इसका परिवार ऐसे किसी बच्चे को अपनाना नहीं चाहता था, इसलिए उन्होंने लेंटिनी को अनाथ आश्रम में छोड़ दिया। दोस्तों पर उन्हें ये नहीं पता था कि भविष्य में यही तीसरा पैर उनके बच्चे को दुनिया में अपनी एक अलग पहचान बनाने में मददगार साबित होगा। दोस्तों सभी कमियों और दुनिया की बातों को पीछे छोड़ लेंटिनी ने सर्कस की दुनिया में एक ऊंचा मुकाम हासिल किया। इन्होंने अमेरिका के कई सर्कस और साइड शोज में काम किया, यहाँ तक कि उनके साथी भी इन्हें सर्कस का the king बुलाते थे। लेंटिनी का दो पैरों पर चलते हुए तीसरे पैर से फुटबॉल खेलना लोगों को काफ़ी पसंद आया और इसी तरह आगे चलकर लेंटिनी के जीवन में एक खूबसूरत लड़की भी आई जिससे लेंटिनी को चार बच्चों का पिता बनने का सौभाग्य मिला।
Number three, extra skin. दोस्तों पैरासाइटिक ट्विन ये वो कंडीशन है जिसमें इंसान अतिरिक्त शारीरिक अंगों के साथ पैदा होता है और ऐसे कई केसेस से डॉक्टर्स का सामना भी हुआ है जिसके बारे में उन्हें नॉलेज है। लेकिन दोस्तों टॉम टेनेंट एक ऐसी कंडीशन के साथ पैदा हुए थे जिसे डॉक्टर्स ने पूरे इतिहास में कहीं नहीं देखा था। दरअसल दोस्तों इस बार इस ऑस्ट्रेलियन बच्चे ने किसी एक्स्ट्रा पैर या सिर से डॉक्टर्स को नहीं चौंकाया था, बल्कि इस बार तो एक ऐसा बच्चा पैदा हुआ था जिसके शरीर पर एक पाँच साल के बच्चे से भी ज़्यादा चमड़ा था। उसका पूरा चेहरा और शरीर मांस और चमड़े के गद्दों से भरा हुआ था। जब यूनिवर्सिटी ऑफ मेलबर्न के वैज्ञानिकों ने इस केस को समझना शुरू किया तो उन्होंने बताया कि जिस तरह चाइनीज कुत्ते शर्पी का शरीर हयालूरोनिक एसिड के अधिक निकलने की वजह से अत्यधिक चमड़े से भरा रहता है, उसी तरह टॉम के शरीर में भी हयालूरोनिक एसिड बहुत ज़्यादा निकलता होगा और यही कारण है कि टॉम ऐसा है। साथ ही दोस्तों डॉक्टर्स ने टॉम के माता-पिता को ये आश्वासन दिया कि बढ़ती उम्र के साथ ही टॉम का एक्स्ट्रा चमड़ा हटता जाएगा और वाकई में उनकी बात सच निकली और आज टॉम एक हैंडसम चेहरे के साथ अपनी ज़िंदगी जी रहे हैं। Number four, twelve fingers and twelve toes. दोस्तों वैसे तो टॉम टेनेंट जैसा कोई दूसरा केस अभी तक तो देखने को नहीं मिला, लेकिन पॉलीडैक्टिली एक ऐसा कंडीशन है जिसमें हाथों में या पैर में एक एक्स्ट्रा उंगली निकल आती है और ऐसे तो कई केसेस भी देखने को मिल जाते हैं। पर दोस्तों दो हज़ार नौ में कैलिफोर्निया हॉस्पिटल में एक ऐसा बच्चा जन्मा था जिसने एक बार फिर डॉक्टर्स को हैरानी में डाल दिया था। दरअसल कमानी हबर्ड नाम का ये बच्चा एक बड़ी अनोखी शारीरिक बनावट के साथ पैदा हुआ और उसमें अनोखी बात ये थी कि इस बच्चे के दोनों हाथों और पैरों में छह छह उंगलियां थीं और वो भी सारी की सारी एक जैसी। वैसे तो दोस्तों आमतौर पर छठी उंगली तो देखने में मिल जाती थी पर वो बेकार पड़ी रहती थी क्योंकि उसमें मूवमेंट ही नहीं होती थी। पर दोस्तों ये केस बहुत अलग था क्योंकि इस बार सारी उंगलियां एक जैसे काम कर रही थीं। पहले पहले तो कमानी के माता पिता का भी ध्यान एक्स्ट्रा उंगलियों पर नहीं गया था, पर जब गया तो वो भी दंग रह गए। उनसे कहा गया कि अगर वो चाहें तो उंगलियों को ऐसे ही छोड़ा जा सकता है और अगर वो चाहें तो सर्जरी से उंगलियां निकलवाई जा सकती हैं, पर कमानी के माता पिता को पहला सुझाव ही सबसे अच्छा लगा। Number five, arm on the back. दोस्तों गौरव गुराम नाम का ये बच्चा नेपाल का रहने वाला है। बाकी बच्चों की ही तरह ये भी काफ़ी मासूम और खुशमिजाज है, लेकिन ये बाकी बच्चों से थोड़ा अलग है। दरअसल दोस्तों इस बच्चे की पीठ पर एक तीसरा हाथ भी है।
सच में भगवान भी इंसानों को हैरत में डालने का कोई भी मौका नहीं छोड़ते। दोस्तों, जैसा कि हम जानते हैं कि इस तरह का एक्स्ट्रा शारीरिक अंग पैरासाइटिक ट्विन नामक कंडीशन के कारण ही होता है। वैसे गौरव को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, और तो और गांव वाले तो गौरव को किसी अलौकिक शक्ति का रूप मानते हैं। पर दोस्तों, डॉक्टर्स ने गौरव का चेकअप करने के बाद जो कहा वो आपके होश उड़ा देगी। दरअसल डॉक्टर्स ने बताया कि तीसरा हाथ गौरव के रीढ़ की हड्डी से निकला है और बढ़ भी रहा है, जो शायद भविष्य में गौरव को व्हीलचेयर पर चलने के लिए मजबूर कर सकता है। अब दोस्तों, आप सोचेंगे कि फिर तो सर्जरी करना ही सही होगा, तो मैं आपको बता देता हूं कि डॉक्टर्स के मुताबिक अगर सर्जरी की गई फिर तो गौरव का अपाहिज होना पक्का है। इसलिए गौरव के माता-पिता के लिए कोई भी निर्णय लेना बेहद ही कठिन होगा। पर दोस्तों, हम आप यही कामना करेंगे कि जो भी निर्णय लिया जाए वो गौरव के ही हित में हो। Number six, a baby with two faces. दोस्तों, मार्च दो हज़ार आठ में भारत के नई दिल्ली शहर के पास एक गांव में एक बच्ची पैदा हुई थी जिसके दो चेहरे थे, पर वैसे नहीं जैसे एडवर्ड मार्ड्रेक के थे, बल्कि ये उससे बहुत अलग हैं। दोस्तों, इस बच्ची का नाम लाली है और ये क्रेनियोफेशियल डुप्लीकेशन नामक एक अजीब कंडीशन की वजह से लाली के दो चेहरे हैं और ऐसा पाँच करोड़ बच्चों में से किसी एक बच्चे में देखने को मिलता है। दोस्तों, इस बच्ची की एक और खासियत ये भी है कि ये बिना किसी दिक्कत के नॉर्मल तरीके से पैदा हुई थी और तो और ये दोनों मुंह से दूध पीती है और अपने चारों आंखों को झपकाती है और उनसे देखती भी है। Number seven, girl with cherubism. दोस्तों, बाकी सबसे अलग विक्टोरिया नाम की इस लड़की की कहानी एक बड़ी ही अलग और अनदेखी कहानी है। दरअसल विक्टोरिया भी बाकी बच्चों की ही तरह साधारण बच्ची थी। उसकी भी दो आंखें, दो कान और एक नाक थी और कोई एक्स्ट्रा उंगली और चेहरा या हाथ पैर नहीं था। पर दोस्तों, जैसे ही विक्टोरिया चार साल की हुई उसके बाद से ही उसका निचला जबड़ा बड़ी ही तेजी से बढ़ने लगा और जब विक्टोरिया डॉक्टर्स के पास गई तो उन्होंने बताया कि वो चर्बिज्म नामक बीमारी से ग्रसित थी। दोस्तों, ऐसी किसी बीमारी के बारे में शायद ही आपने इससे पहले कहीं सुना होगा या कभी ऐसे किसी बीमारी की कल्पना भी की होगी। दोस्तों, चर्बिज्म एक ऐसी बीमारी है जिसमें जेनेटिक बदलाव की वजह से जबड़े की हड्डियां बढ़ने लगती हैं और जबड़ों में सूजन आने लगती है और वो बढ़ने लगता है। दोस्तों, विक्टोरिया का कहना है कि बचपन में उन्हें कई परेशानियां झेलनी पड़ती थीं, पर अब उन्हें इस बात की खुशी है कि इसी चेहरे की वजह से उन्हें असली दोस्त और चाहने वाले लोग मिले।
Number eight, ear on arm. दोस्तों आपको शायद यकीन नहीं होगा, लेकिन इतिहास में कई ऐसे भी वैज्ञानिक हुए हैं जिन्होंने अपने शरीर में एक्स्ट्रा अंग जोड़ने की कोशिश की है और आज के समय में जो इंसान ऐसा काम करने के लिए मशहूर है वो है स्टीलियोस ऑर्केडियो, जिन्होंने बाद में अपना नाम बदलकर स्टेलार्क रख लिया। दोस्तों स्टेलार्क ऑस्ट्रेलियन यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हैं जो इंसानों को तकनीकी से जोड़ने की कोशिश में लगे रहते हैं और इसी कोशिश में एक बार इन्होंने कुछ बहुत अलग काम करने की ठानी। दरअसल दोस्तों स्टेलार्क ने प्लास्टिक सर्जरी में इस्तेमाल होने वाले मटेरियल से एक कान बनाया, उसमें माइक्रोफोन फिट किया और सर्जरी के जरिए उसे अपने हाथों के अंदर डलवा लिया। वो उस माइक्रोफोन को इंटरनेट से कनेक्ट करके दुनिया को वो सुनाना चाहते थे जो वो खुद सुनते थे, पर बाद में इन्फेक्शन की वजह से माइक्रोफोन बाहर निकाल लिया गया, पर कान अभी भी हाथ के अंदर ही है, जो बाहर से दिखने में एक असली कान की तरह ही दिखाई देता है। तो दोस्तों इन सभी लोगों में से आपको कौन सा इंसान सबसे ज़्यादा अजीबो गरीब लगा हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। और अगर आपको ये वीडियो जरा से भी पसंद आई हो तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर से शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।